गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपका इस वीडियो में। आज हम प्राचीन काल का इतिहास देखेंगे, जो मेरा जो मेडवल हिस्ट्री चल रहा था इससे पहले वाली वीडियो में। तो लगभग हम मेडवल हिस्ट्री के अंत तक तो पूरा कवर नहीं किए, लगभग हमको लगता है उसमें तीन चार वीडियो और आएगा। लेकिन अभी मेरा ये प्रयास है कि आपका जो प्राचीन भारत की इतिहास है इस पर कुछ वीडियो बनाया जाए, चूँकि ये टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है और यहाँ से भी लगभग 10 से 11 नंबर के प्रश्न आपको प्रीलिम्स में, पीसीएस में दिख जाएंगे, यूपीएससी में भी दिखते हैं यहाँ से प्रश्न अच्छा खासा, bpsc में भी मार्क्स देके ये टॉपिक चला जाएगा, मेंस में भी अच्छा खासा कवर कर लेता है ये प्राचीन भारत की इतिहास, अपने आप में एक अच्छा टॉपिक है। तो सबसे पहले जो भी एनसीईआरटी के आधार पे जो भी कंटेंट है उसको हम आपको पढ़ाते हैं। तो स्रोतों के आधार पर एंशियंट हिस्ट्री को तीन भागों में बांटा गया है। कितना भाग में बांटा गया है? अलग-अलग स्रोत के आधार पर जो एंशियंट हिस्ट्री है उसको तीन भाग में बांटा गया है। सबसे पहला भाग प्राग ऐतिहासिक काल, दूसरा भाग आध ऐतिहासिक काल, तीसरा भाग ऐतिहासिक काल। प्राग ऐतिहासिक काल जो है वो क्या होता है, आदि ऐतिहासिक काल क्या होता है और ऐतिहासिक काल क्या होता है, सबको हम एक एक करके समझेंगे। पत्थर का प्रयोग, क्या बोले? पत्थर का प्रयोग जो काल में, मतलब जिस समय पत्थर का प्रयोग हुआ उसे हम प्राग ऐतिहासिक काल कहेंगे। पत्थर मतलब खाली पत्थर से ही जानवर को मारना, जानवर को पकड़ना, पत्थर पे ही खाना पकाना, पत्थर से ही औजार बनाना, पत्थर पे ही सोना, पत्थर पे ही उठना, मतलब सिर्फ पत्थर से ही इंसान सब कुछ कर रहा था, उसी को प्राग ऐतिहासिक काल कहेंगे। क्या कहेंगे? प्राग ऐतिहासिक काल। क्योंकि ये पत्थर की उपयोग की जानकारी में जो सबसे ज़्यादा, मतलब अगर पत्थर पत्थर का उपयोग किया गया है तो प्राग ऐतिहासिक काल में ही किया गया है। ठीक। अब आपके मन में ये चीज़ चल रहा होगा, ये जो पत्थर की उपयोग की जानकारी है ये हम लोगों को कहाँ से प्राप्त हुई? तो हम लोगों को कोई लिखित ग्रंथ, मतलब कोई ऐसा इतिहास में ग्रंथ नहीं है जिसके वजह से हम लोगों को समझ में आया था कि उस वक्त लोग पत्थर का उपयोग करते थे। एक्चुअली बहुत इतिहासकार का दावा है कि आपको पता कैसे है कि प्राग ऐतिहासिक काल में लोग पत्थर का ही उपयोग करते थे, ये बात आप पढ़े कहाँ हो? क्या उस वक्त का आदि मानव लोग कॉपी पेन से लिखा था अपने बारे में? क्योंकि तब ना आप जाने हो, ऐसा तो नहीं है। जैसे कि मान लो कि हम लोग मुगल के बारे में पढ़े, बाबर ऐसा था, है ना, बाबर वैसा था, लोदी ऐसा था, लोदी वैसा था, हाँ, मोहम्मद गोरी ऐसा था। ये सभी इतिहास के पन्ने में लिखा गया है। उस वक्त जो मोहम्मद गोरी के दरबार में इतिहासकार रहते थे वो लिखते थे और उसी चीज़ को ना हम लोग पढ़ लिए हैं।
तो यहाँ पे प्रश्न उठता है कि प्राग ऐतिहासिक काल में मानव जो मनुष्य हैं वो पत्थर का उपयोग करते थे, तो आपको ये जानकारी कहाँ से मिला? तो ये सब जानकारी हमको कोई ग्रंथ से नहीं मिला, क्योंकि उस वक्त कोई इतिहासकार रहे ही नहीं होंगे पत्थर वाले काल में। हाँ, पत्थर वाले काल में लोगों को पेन पकड़ने तो ढेर आता होगा, छड़ी पत्थर पकड़ के सिर्फ जानवर को मारते थे, कपड़ा भी उनके शरीर में ढंग से नहीं रहता था। किसी तरह अपना खाना वाना वो लोग खा लेते थे। जानवर, कोई जानवर अगर शेर बाघ को मार दिया है तो उसका जूठा खा लेते थे। कभी खुद ढेला वेला से, मतलब जो पत्थर का टुकड़ा से किसी चीज़ को मार दिए फेंक के, पत्थर के औजार से कोई जानवर को पकड़ लिए, उसको कच्चा ही खा रहे हैं। तो ये सब जानकारी हम लोगों को जो प्राप्त होता है ये कोई ग्रंथ से नहीं बल्कि पुरातात्विक स्रोतों से। अब आपको लगेगा ये पुरातात्विक स्रोत क्या होता है, तो जमीन को खोदना और जमीन को खुदाई करके जो कुछ कुछ सबूत मिलता है ना, जैसे कोई मान लीजिए पुराना हमको टूल्स मिला तो उस टूल्स का एज पता कर लिए। एक प्रोसेस होता है कार्बन डेटिंग से, तो कार्बन डेटिंग प्रोसेस से हमको पता चल जाता है कि पत्थर एक्चुअली कितना पुराना है। तो उससे पता चल जाएगा ये दो लाख साल पुराना है, पच्चीस तीस लाख साल पुराना है। एक एडजैक्ट तो नहीं आएगा लेकिन एक ठीक ठाक आपको आ सकता है कि ये पत्थर कितना ज़्यादा पुराना है। यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया कि ज़मीन की खुदाई करके ही पता चलता है कि ये पत्थर कितना पुराना है। आ, उस ज़मीन को जब खोदेंगे तो कुछ पत्थर निकलेगा, तो पत्थर निकलने के बाद हमको पता लग जाता है कि हाँ ये पत्थर उस बहुत ज़्यादा पुराना है, तो ये जो पत्थर है उसका उपयोग उस वक्त के मानव आज से तीन लाख चार लाख साल पहले मानव किया करते होंगे प्राग ऐतिहासिक काल में। लेकिन इसका कोई पुख्ता सबूत नहीं है, कोई ग्रंथ के द्वारा इसकी जानकारी हमको नहीं मिली है, बल्कि ज़मीन हम लोग खोदते हैं तो उसके आधार पे जो भी चीज़ें मिलता है उसका हम कार्बन डेटिंग कर लेते हैं। कार्बन डेटिंग एक ऐसा प्रोसेस है जिस प्रोसेस के वजह से किसी भी चीज़ का एज पता कर लिया जाता है कि वो कितना ज़्यादा पुराना है। तो ज़मीन को खोदने के बाद जो भी चीज़ मिलता है उसके आधार पे ही हमको जानकारी मिलता है। हम पुरातात्विक स्रोत कह सकते हैं इसको, है ना, क्योंकि पुरातात्विक का मतलब ही होता है ज़मीन को खोद करके उसका जो भी चीज़ मिला है उसका एज को पता करना। भारतीय इतिहास जो है, भारत का इतिहास आप पढ़ोगे तो उसमें पाषाण को, जो पाषाण है पत्थर, उसको प्राग ऐतिहासिक काल भी कहा गया है। मतलब पाषाण काल को प्राग ऐतिहासिक काल के रूप में कहा गया है। कंप्लीट यहाँ पत्थर का ही उपयोग होता था। ये हो गया प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग का मतलब पत्थर, इतिहास का मतलब हिस्ट्री। पत्थर का हिस्ट्री को ही कहा गया है प्राग ऐतिहासिक काल। अब आता है दूसरा, आदि ऐतिहासिक काल। तो हम आदि ऐतिहासिक काल के बारे में पढ़ेंगे। इतिहास का वह कालखंड जिसमें पुरातात्विक स्रोत भी है और कुछ-कुछ साहित्यिक स्रोत से भी है। फिर से मतलब आध ऐतिहासिक मतलब आध ऐतिहासिक, आधा अधूरा नॉलेज। देखो ट्रिक बता रहे हैं। आध ऐतिहासिक काल आधा अधूरा नॉलेज। मतलब हम लोग ज़मीन खोद के भी कुछ मिला है, उसके द्वारा भी कुछ पता चल रखा है कि हाँ इस वक्त ये हुआ होगा, ठीक। और कुछ हमको साहित्य मतलब कुछ पुस्तक भी है तो पुस्तक के माध्यम से भी कुछ कुछ पता लगा है, लेकिन वो जो पुस्तक में चीज़ों जो भाषा में लिखा गया है ना, उसे अभी तक पढ़ा जा सका नहीं है। तो जो चीज़ पुस्तक में लिखा गया, पुस्तक भी हमको मिला है, लेकिन जो पुस्तक में लिखा गया है उसको पढ़ा जा सका ही नहीं है, तो हम ये दावा कैसे ठोक सकते हैं कि हाँ भाई ये चीज़ एकदम पक्का वही है। आपको मान लीजिए कोई हम बुक दे दिए, बोले चलो एग्जाम में आप बैठ के आप चोरी कर लो, लेकिन वो बुक में जो हम उर्दू भाषा में लिख दिए हैं, आपको उर्दू समझ में आता ही नहीं है, तो कितना भी उसमें चीटिंग लिखा रहेगा आप छाप पाओगे अपने भाषा में, कर कन्वर्ट कर पाओगे? कभी नहीं कर पाओगे, क्योंकि वो जो इतिहास मिल तो गया है लिखा हुआ साहित्य के रूप में आपको मिल तो गया है, लेकिन उसके बारे में पता पढ़ पढ़ ही नहीं जा सका है, बड़े बड़े विद्वान आए इसको पढ़ ही नहीं पाए। तो ऐसे ही कालखंड, ऐसे ही समय को हम आद ऐतिहासिक काल कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? क्योंकि इस काल में सिर्फ खुदाई के दौरान जो भी तमाम सबूत मिली है उसके ही आधार पर चीजों को डिफाइन किया गया है। मतलब खुदाई के आधार पर जो भी चीज मिली है, अब खोदे तो कुछ ना कुछ लिखित रूप में भी हम लोगों को मिला है, लेकिन लिखित जमीन को जब हम लोग खोदना स्टार्ट किए तो लिखित रूप में भी कुछ कुछ मिला है, लेकिन वो लिखा हुआ चीज कौन सा भाषा में है भाई उसको हम लोग पढ़ ही नहीं पाए हैं। तो हम लोगों का कॉन्सेप्ट उससे क्लियर नहीं हुआ। हम लोगों का कॉन्सेप्ट थोड़ा क्लियर होता है किससे, जो चीजें हमको मिल रही है। तो आध ऐतिहासिक का मतलब ही यही है, आधा अधूरा नॉलेज। ग्रंथ तो मिल गया लेकिन ग्रंथ को हम पढ़ ही नहीं पा रहे हैं। जो चीज टूल्स वगैरह मिल रहा है, औजारें मिल रही है, उसको देख के हम समझ तो रहे हैं कि हाँ ये आध ऐतिहासिक काल का ही चीजें हैं, लेकिन जो ग्रंथ है उसको हम पढ़ नहीं पा, मतलब पढ़ने के लायक ही नहीं है, उसी को हम आध ऐतिहासिक काल कह सकते हैं। ठीक, यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं। जैसे आपका हड़प्पा सभ्यता, इंडस वैली सिविलाइजेशन इंग्लिश में, उसको ही सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। तो सिंधु घाटी की सभ्यता भी एक आध ऐतिहासिक काल है, मतलब आधा अधूरा नॉलेज है। मतलब जो भी ग्रंथ मिले हैं सिंधु घाटी की सभ्यता के रिलेटेड, जो भी लिखित चीज मिली है उसको हम लोगों के साइंटिस्ट पढ़ ही नहीं पाया है, क्योंकि हो सकता है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता मतलब एक सभ्यता रहा है और उसमें जो मानव है, उसमें जो हम लोग मानव लोग रहे होंगे, वो क्या क्या लिखते हैं, कौन कौन सा भाषा में क्या उन लोगों का अक्षर होता है, उस चीज को हम लोग पढ़ ही पाए नहीं है। तो कंप्लीट रूप से क्या हो गया कि आधा अधूरा नॉलेज हो गया। जब पढ़िए नहीं पाए तो आधा अधूरा नॉलेज हुआ ना। जो जो सिंधु घाटी सभ्यता में ईंटा निकली थी जमीन के अंदर से, सिंधु घाटी सभ्यता में कुछ मनका निकली, कुछ औजारें निकली, कुछ आपका मिट्टी की हल निकल गई, कुछ दाना निकल गई, तो उसके आधार पे हम बता सकते हैं कि हाँ सिंधु घाटी सभ्यता के लोग हैं ना, गे-, गेहूं निकला तो गेहूं का उपयोग करते होंगे। पत्थर का चाकू निकला तो हम लोग बता सकते थे कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पत्थर का चाप, चाकू का उपयोग करते होंगे। मान लीजिए कुछ गुड़िया निकल गया तो हम बोल सकते हैं कि सिंधु घाटी के सभ्यता के लोग गुड़िया का खिलौना का भी उपयोग करते होंगे, मतलब बच्चे लोग खेलते होंगे, है ना। जमीन के अंदर से जो जो निकला उसके आधार पे ही हम बोल पा रहे हैं सिंधु घाटी में, मतलब आध ऐतिहासिक में आधा अधूरा नॉलेज सब ना बोल, सिंधु घाटी में थोड़े बोल रहे हैं कंफर्म है कि हाँ एकदम उस वक्त गुड़िया बच्चे खेलते ही होंगे। हम क्या बोलते होंगे, खेल रहे होंगे ये नहीं बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं उस वक्त बच्चे गुड़िया खेलते होंगे, है ना। ये होंगे जो वर्ड है ना, ये आधा अधूरा नॉलेज को ही दर्शाता है। जैसे आपसे कोई पूछ देगा कि आपके पापा कहाँ, मतलब खगड़िया में है या फिर पटना में है, तो आप मान लो अब दिल्ली में है तो आप बोल सकते हो हो सकता है पटना गए होंगे। ये होंगे मतलब आप कंफर्म नहीं हो। तो वही चीज़ है, आधा अधूरा नॉलेज। जैसे सिंधु घाटी की जो सभ्यता है, जमीन को खोद करके जो भी टूल्स मिलता है, ईंटा मिलता है, दाना मिलता है, अनाज मिलता है, उसके आधार पे हम बता सकते हैं कि कार्बन डेटिंग कर करके ये अनाज कितना ज़्यादा पुराना है, और ये अनाज कार्बन डेटिंग से समझ में आता है कि ये लगभग दो हज़ार पच्चीस सौ साल पुराना है, तो हम कह सकते हैं कि हाँ ये अनाज जो है ये सिंधु घाटी सभ्यता में ही उपयोग होता था। लेकिन हमको कोई लिखित सबूत तो नहीं है, जैसे बाबर में लिखा हुआ था कि बाबर मतलब कंप्लीट रूप से फरगना वाला क्षेत्र में जन्म लिए थे, वो समरकंद वाला क्षेत्र को जीतना चाहते थे, उनकी माँ का नाम कुतुब निगार खानम था, हम्म, उसके पिता का नाम शेख मिर्जा था। तो ये सब लिखा हुआ इतिहास में है, लेकिन यहाँ तो कुछ लिखा हुआ है ये नहीं है। आदि ऐतिहासिक में जो भी चीज़ लिखा हुआ है वो लोग को हम पढ़ ही नहीं पा रहे हैं। तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे जो हम लोग को आदि ऐतिहासिक काल है, यहाँ हम लोग को आधा अधूरा नॉलेज है। अब आदि ऐतिहासिक से पहले क्या बोले थे, प्राग ऐतिहासिक। प्राग ऐतिहासिक में तो कोई ग्रंथ या लिखा हुआ चीज़ तो मिलवे नहीं किया, क्योंकि आदि मानव को भाषा था नहीं, तो आदि मानव लोग लिखता क्या, उस, उस, उसके समय में तो सिर्फ पत्थर और औजारें मिली है। लेकिन आदि ऐतिहासिक जो सिंधु घाटी सभ्यता जैसे है आदि ऐतिहासिक में, उसमें कुछ लिखा हुआ चीज़ मिला, मतलब मानव का दिमाग थोड़ा विकसित तो हुआ था, मानव लोग थोड़ा बहुत भाषा बोलने लगा था, लेकिन वो भाषा जो वो लोग उस वक्त आज से ढाई हजार साल पहले लिखा था, वो चीज़ को हम पढ़ नहीं पा रहे हैं। और आज तक दावा है कि बड़े-बड़े विद्वान आए गए, बड़े-बड़े इस पे खोज करता रिसर्च चल ही रहा है, वो क्या लिख के गया है सिंधु घाटी सभ्यता में, बहुत सारा चीज़ पत्थर पे लिखा हुआ है, कुछ चीज़ थोड़ा बहुत पत्ता या फिर कुछ ग्रंथ मिला है, उसके आधार पे जो चीज़ लिखा गया उसे पढ़ने के लायक हम लोगों का माइंड हो ही नहीं पा रहा है। तो बड़े-बड़े आए और बड़े-बड़े चले गए, लेकिन आज तक का रिकॉर्ड रहा है कि किसी ने पढ़ नहीं पाया है, सिर्फ देख के ही बता रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता में ये जमीन के अंदर से निकला होगा, मानव का जीवन ऐसा हुआ होगा। लोग सड़क देख रहा है, ज-, जमीन के अंदर सड़क बन, बना हुआ देख रहा है तो लोग बोलता है सड़क था, चौड़ी सड़क था, समकोण पे काटता था, एकदम 90 डिग्री पे सड़क काटता था, अ, उस वक्त बड़ा अच्छा घर हुआ करता था। तो लोग जो दावा ठोक रहा है सब देख के ठोक रहा है कि हाँ जो दिखता है वही बिकता है, ऐसा काम हो रहा है, मतलब देख रहा है तो बोल रहा है। लेकिन ऐतिहासिक रूप से कुछ चीज लिखा हुआ जो है उसको हम लोग पढ़ ही नहीं पा रहे हैं, तो पढ़ के हम लोग कोई जानकारी नहीं दे पा रहे हैं। ठीक, आप देखते हैं ऐतिहासिक काल। इस काल में हमें पुरातात्विक साक्ष्य भी मिले हैं। क्या मिले हैं? पुरातात्विक साक्ष्य। उसी को हम क्या कहते हैं? ऐतिहासिक काल। आध ऐतिहासिक का मतलब हो गया आधा अधूरा नॉलेज, ग्रंथ जो है उसको पढ़ा नहीं जा सका है, लेकिन जो चीज़ जमीन को खोद खोद के हम निकाल रहे हैं उस चीज़ को देखने के आधार पे हम बता सकते हैं कि उस वक्त ये हुआ होगा, उस वक्त ये हुआ होगा, वो आध ऐतिहासिक है। प्राग ऐतिहासिक में सिर्फ पत्थर की बात है, लेकिन ऐतिहासिक में इतिहास का बातें अलग है। इतिहास का मतलब हो गया हिस्ट्री, हिस्ट्री इतिहास का, इतिहास के अंदर जो चीज़ आएगा ना उसको पढ़ा भी जा सका है बढ़िया से साइंटिस्ट के द्वारा, साइंटिस्ट नहीं मतलब इतिहासकार के द्वारा। और इतिहास में जो भी चीज़ जमीन के अंदर से निकला है उसको अच्छे से आप, अ, उसको देखने के आधार पे बोल सकते हो। जैसे अभी आप लाल किला देखे तो आप बोले ना अच्छा ये लाल किला है, अरे वाह, ये, अ, ताजमहल है, अरे वाह, आप देख भी रहे हैं तो आप पढ़ भी लिए कि ताजमहल किसने बनवाया, तो शाहजहां ने बनवाया था। इस तरह से आप पढ़ते भी जा रहे हैं। ठीक, यहाँ तक अच्छे से समझ में आया। ये अरे भाई ये कुतुब मीनार है, बड़ा सुंदर है, आप देख भी रहे हैं और पढ़ भी लिए इतिहास में जाके, अच्छा ये कुतुब मीनार किसने स्टार्ट कराया था बनाना, कुतुबुद्दीन ऐबक ने। अच्छा ये कुतुब मीनार को कंप्लीट किसने कराया था, ओ इ- इतिहास में तो लिखा है इल्तुतमिश ने, तब आपको समझ में आ गया अच्छा इल्तुतमिश ने इसे कंप्लीट कराया था। अच्छा कुतुब मीनार जब गिर गया था तो इसे ठीक कौन कराया था, तो आपको देख के समझ में आ रहा है कि अच्छा इसे फिरोज शाह तुगलक ने कराया था ठीक। उस वक्त आप जिंदा थोड़े थे, आप तो आपका जन्म भी नहीं हुआ था, लेकिन आप ये सब जा-, जानने कैसे लगे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं पुस्तक में लिखा हुआ है और उसे आप पढ़ भी रहे हैं, उसी को कहते हैं ऐतिहासिक काल। ऐतिहासिक काल का जो भी चीज है वो आप पढ़ भी रखे हैं और देख भी रहे हैं, है ना। इतिहास में बहुत सारा चीज है, जैसे सासाराम है, सासाराम शेरशाह सूरी का मकबरा, आप पढ़े भी हैं जा करके और जा करके देख भी पा रहे हैं कि अच्छा शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ है, सासाराम में। अभी भी आप ट्रेन से सासाराम जाओगे तो आपको वो मकबरा दिख जाएगा। तो इस तरह से वो ऐतिहासिक काल हो गया। आध ऐतिहासिक का बातें, आध ऐतिहासिक मतलब आधा अधूरा नॉलेज, इसका मतलब आप पढ़ नहीं पा रहे हो लेकिन देख के ही, देखने के आधार पे आप कुछ कुछ बोल पा रहे हो। जैसे सिंधु घाटी सभ्यता, और पहला क्या हो गया? प्राग ऐतिहासिक काल। प्राग का मतलब पत्थर, और सिर्फ पत्थर जमीन के अंदर से निकल रहा है तो आप बता रहे हो कि हाँ भाई पत्थर का उपयोग होता होगा, ये होता होगा, वो होता होगा, इसके आधार पे। तो यहाँ तक आपको अच्छे से चीजें समझ में आ गया कि प्राग ऐतिहासिक काल क्या होता है, आदि ऐतिहासिक काल क्या होता है, ऐतिहासिक काल क्या होता है। यहाँ तक I hope कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। इतिहास को हम देख भी रहे हैं और जो भी ग्रंथ में लिखा है उसे हम अच्छे से लिखित साक्ष्य को जो मिला है उसे हम पढ़ भी रहे हैं, जो भी लिखित सबूत मिला है उसे पढ़ा भी जा सका है। फॉर एग्जाम्पल, चलिए एग्जाम्पल भी देते हैं, जैसे वैदिक काल। तो वैदिक काल में जो भी चीज होता था आज हमारे वेद में लिखा हुआ है। चार वेद हैं, ऋग वेद, साम वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। ये चारों वेद में जो जो चीज लिखा हुआ है संस्कृत में या फिर हिंदी में, जो भी भाषा में, उससे हम अच्छे से पढ़ भी पा रहे हैं और हम कल्पना भी कर पा रहे हैं कि ऋषि मुनि का जो समय रहा होगा वो ऐसे ऐसे रहा होगा, तो जाके देख भी पा रहे हैं। बौद्धिक काल, वो सब का जो हिस्ट्री है वो सब हम पढ़े, पढ़ भी रहे हैं। ये हिस्ट्री हो गया, इतिहास हो गया ना, बौद्ध का इतिहास पढ़ाइए। तो ये सब बौद्ध ने जो जो चीज़, जैसे मान लीजिए कि पीपल का वृक्ष जो भी है गया में, जहाँ पे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, हाँ, बनियान ट्री के अंदर, बरगद का वृक्ष के अंदर, तो वो आज के डेट में भी गया में मौजूद है, उसे हम जाके देख भी रहे हैं, है ना। गौतम बुद्ध ने कहाँ गया नहीं गया, जो भी चीज़ लिखा हुआ आज हम उसे देख भी पा रहे हैं, तो वो इतिहास हो गया। मतलब लिखित साक्ष्य जो है, सबूत है, उसको हम पढ़ के समझ पा रहे हैं कि ऐसा हुआ होगा, वैसा हुआ होगा, और चीज़ें स्पष्ट रूप से दिख भी रहा है, तो उसे ही हम इतिहास कहते हैं। क्या कहते हैं? इतिहास। आप बौद्ध काल देख लो, जैन काल देख लो, इन सभी की जानकारी पुरातात्विक और साहित्यिक दोनों के आधार पे मिली है। पुरातात्विक का मतलब जमीन को खोद के कुछ कुछ पता करना कि हाँ उस वक्त बौद्ध के समय ये हुआ था, और साहित्यिक का मतलब लिखा हुआ भी है, मतलब लिखित जानकारी भी है कि गौतम बुद्ध और ये चंद्रगुप्त मौर्य वगैरह के समय ये ये हुआ होगा। तो प्राग ऐतिहासिक काल जो है वो सबसे पहले अध्ययन, जो प्राग ऐतिहासिक पत्थर के अबाउट में सबसे पहले किसने अध्ययन किया था? रॉबर्ट ब्रूस फुट के द्वारा अध्ययन किया गया था। और Robert Bruce Robert Bruce Foote को प्राग ऐतिहासिक काल के शोधकर्ता भी माना जाता है। क्या माना जाता है रॉबर्ट ब्रूस ब्रूस फुट को? प्राग ऐतिहासिक काल के स्रोतकर्ता भी माना जाता है। और इस प्रकार से 1820 में आ, एक नाम हमको याद नहीं आ रहा है, रुकिए थोड़ा सोचने दीजिए, उसका नाम था जागेरनस थॉमसन। क्या नाम था? जार्गेनस, ऐसे ऐसे ही कुछ नाम पड़े थे, जागेरनस थॉमसन करके। तो कब? 1820 में जागरनस थॉमसन के द्वारा पाषाण काल के रूप में बांटा गया था। क्या बांटा गया था? पाषाण काल के रूप में बांटा गया था।
जो प्राग ऐतिहासिक है ना, इस प्राग इतिहास के बारे में सबसे पहले चर्चा कौन किए थे? रोबोस ब्रूस फुट की। रोबोस ब्रूस फुट ने सबसे पहले ये दुनिया में कहा था कि कोई पत्थर का काल हुआ करता था, मानव पत्थर का भी उपयोग किया करता था, उससे औजारें बनाया करता था, पत्थर पत्थर जो भी पत्थर पे बैठता था, पत्थर पे सोता था, पत्थर को हाथ में रख के औजार बनाता था, पत्थर में खाता था, है ना, जो भी चीज़ था सब पत्थर से ही वो कर लेता था, तो उसे प्राग ऐतिहासिक काल कहते हैं। और 1820 में जार्गनस थॉमसन के द्वारा पाषाण काल के रूप में इसे बांटा गया तीन भाग में। जो पत्थर का भी काल है ना, उसे तीन भागों में बांटा गया। पैलोलिथिक, नियोलिथिक, मेसोलिथिक जो इंग्लिश में आप पढ़े होंगे, उसे हिंदी में पाषाण काल, ठीक, और दूसरा कांस्य युग और तीसरा लौह युग। तो पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक ये सब में पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल ये हो सकता है। और जो ये आया था, क्या नाम है, जागरनस थॉमसन, इन्होंने पत्थर के काल को तीन पार्ट में बांटा, मतलब सॉरी पत्थर के काल को तीन भाग में नहीं बांटा, इन्होंने जो इन्होंने जो मानव मतलब जो मानव चीज़ों को उपयोग कर रहे थे, तो सबसे पहले क्या चीज़ का औजार बनाते थे, फिर क्या चीज़ का औजार बनाए, फिर उसके बाद क्या चीज़ का, तो मानव सबसे पहले पत्थर से औजार बनाता था। उसके बाद जब मानव का दिमाग थोड़ा सा विकसित हो गया तो वो कांस्य से, है ना, इसको ब्रॉन्ज कह सकते हो इंग्लिश में, और फिर ब्रॉन्ज से औजार बनाने लगा, तब तक ब्रॉन्ज की खोज भी हो गई थी। और तीसरा नंबर में लौह युग, मतलब आयरन से आपको औजार बनाने लगा। जिस काल में मानव ने अपने हथियार और भी अन्य जरूरत के चीज पत्थरों के द्वारा बनाते थे, किस चीज से, उसे हम विशेष काल के रूप में पाषाण काल ही कह सकते हैं। अपने हथियार हो गया फिर या फिर अन्य कोई जरूरत का चीज सिर्फ पत्थर से ही बनाते थे, उसे हम पाषाण काल कहेंगे। यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया होगा। अच्छा, कांस्य का मतलब क्या होता है? तो कांस्य का मतलब ब्रॉन्ज होता है। अब ब्रॉन्ज आप पढ़े होंगे क्लास सिक्स सेवन के साइंस में कि जो ब्रॉन्ज होता है वो एलॉय है। वो किस चीज़ का एलॉय है? कॉपर और टीन का एलॉय है। आप इंग्लिश में बोल सकते हैं कि bronze is an alloy of copper and tin, मतलब कॉपर और टीन दोनों को मिलाया गया और फिर एक नया धातु, एक नया मेटल को तैयार कर लिया गया जिसे हम ब्रॉन्ज कहते हैं। और जिस काल में ब्रॉन्ज का उपयोग हथियार बनाने के लिए हुआ है उस, उस उसे ही हम ब्रॉन्ज एज कह सकते हैं।
और, और भी मानव का अन्य जरूरत का चीज ब्रॉन्ज से ही बना है, तो वो सब चीज को मिलके बनता है ब्रॉन्ज एज। मतलब मानव का बैठने वाला टेबल, मानव का बैठने वाला कुर्सी, मानव का पीने वाला ग्लास, मानव का खाने वाला प्लेट, मानव का हथियार, मानव का चाकू, सब कुछ ब्रॉन्ज से ही बन रहा है। तो हम उस काल को क्या कहेंगे? ब्रॉन्ज एज कहेंगे, अर्थात कांस्य का युग। सिंधु घाटी सभ्यता को एक कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में भी जाना जाता है। कैसा जाना जाता है? कांस्य युगीन सभ्यता, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता में अधिकांश जो औजारें मिली है, औजारें नहीं अधिकांश चीजें वो ब्रॉन्ज से ही बना हुआ मिली है सिंधु घाटी सभ्यता में। इसीलिए सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यता आज से ढाई हजार साल पहले जो मानव ब्रॉन्ज को उपयोग करते थे वह जमीन के अंदर से खुदाई के दौरान आज निकला है और उसे कार्बन डेटिंग के द्वारा पता लगाया गया है। तो पता लगने के बाद हम लोगों को चला है पता कि यह जो औजारें जमीन के अंदर से चीज़ों निकली है वह लगभग ढाई हजार साल पहले की है। तो हमको समझ में आता है कि ढाई हजार साल पहले कोई सभ्यता अगर रहा है तो उसका नाम सिंधु घाटी सभ्यता है। तो हम लोग कहीं ना कहीं दावा ठोक रहे हैं कि चलो सिंधु घाटी सभ्यता में जो मानव रहते होंगे वो ब्रॉन्ज का उपयोग करते होंगे। इसका कोई लिखित सबूत नहीं है, क्योंकि ये आध ऐतिहासिक काल के अंदर आता है, आधा अधूरा नॉलेज। लिखित सबूत तो है लेकिन उसको पढ़िए नहीं पा रहे हैं। ठीक। और सिंधु घाटी के समय में लगभग जो है ना लोहा का खोज नहीं हुआ था। जब कांस्य आया उसके बाद आता है लोहा, मतलब इतिहास का वह कालखंड जिस काल में मानव ने लोहा का प्रयोग किया, वह काल को हम लौह युग या फिर आयरन एज कह सकते हैं। ठीक ना। इतिहास का वह कालखंड जिस कालखंड में इतिहास का वह समय जब मानव ने लोहा का उपयोग किया था, उसी समय को हम आयरन एज के नाम से जान सकते हैं। भारत में उत्तर वैदिक काल चले जाओ, कहाँ पे? उत्तर वैदिक काल। एक होता है दो, देखो एक होता है ऋग वैदिक काल, एक होता है उत्तर वैदिक काल, दो काल है। तो उत्तर वैदिक काल में अगर चले जाएँगे, अब आप बोलोगे ये क्या बता रहे हैं सर, तो 1500 से 1000, 1500 ईसा पूर्व से 1000 ईसा पूर्व, ये हो गया, मतलब पंद्रह सौ फिफ्टीन हंड्रेड बीसी से लेकर के वन थाउजेंड बीसी का जो एज है वो ऋग वैदिक काल है, और 1000 बीसी से लेकर के 600 बीसी तक वो उत्तर वैदिक काल है। तो 1000 से 600 बीसी तक का जो कालखंड है उस वक्त कहा जाता है कि आयरन का खोज हो गया था, और आयरन का खोज जब हो गया था तो उसे उत्तर वैदिक काल में आयरन का काफ़ी उपयोग होना शुरू हो गया, शुरुआती मानी जाती है। अब ये सब चीज़ें हम लोगों को लिखित जानकारी भी मिली है, लगभग लगभग लिखित जानकारी भी मिली है और उसे हम पढ़ भी पा रहे हैं।
तो भारत में पुरातत्व के जनक जो खुदाई है जमीन का, वो सबसे पहले कौन खोदना स्टार्ट किए? अलेक्जेंडर कनिंघम को ही माना जाता है। सबसे पहले अलेक्जेंडर कनिंघम ही जगह जगह पे जा करके पुरातात्विक के जनक के रूप में, मतलब जमीन को खोदने के रूप में इन्होंने सबसे पहले भारत में अपना नाम बना लिया, भारत में, ठीक ना। अब वर्ल्ड में तो कोई और खोदा होगा वो अलग बात है, लेकिन भारत के अंदर अलेक्जेंडर कनिंघम थे, उनके ही अंतर्गत जमीन को खोदा गया और चीज़ों को निकाला गया और उसके आधार पे इतिहास को पढ़ा गया। अच्छा ये हुआ होगा, अच्छा वो हुआ होगा, अरे वाह ये गुड़िया खेला गया होगा उस वक्त, अ, अरे वाह ये जो चना निकला ये तो ढाई तीन चार साल पुराना है, तो मतलब चना की खोज तीन साल पहले, तीन हजार साल पहले हो चुकी थी, मतलब तब से इंसान चना खा रहा है, अच्छा तब से इंसान गेहूं खा रहा है, ये गेहूं का बिच्चा निकला उसके आधार पे लोग कह दिया। तो पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा गया है। ऑन the basics of जो भी औजार आदि मानव लोग यूज करते थे, जिस चीज का औजार वो बनाते थे, तो वो सब हमको जमीन खोदने के बाद मिला ही है। लगभग पत्थर का ही औजार, उनके तमाम लाइफ स्टाइल जो था वो कंप्लीट पत्थर पे ही डिपेंड था, उसके अलावा वो कुछ बनाते ही नहीं थे। तो पत्थर का उपयोग वो दबा के करते थे, लेकिन इसको भी तीन भाग में बांटा गया है। मतलब बहुत पहले चले जाओगे तो इंसान सिर्फ पत्थरे से काम करता था, लेकिन उसके बाद उसका दिमाग थोड़ा विकसित होता है तो वो पत्थर से भी, पत्थर के साथ साथ वो लकड़ी का भी औजार बनाने लगता है, या फिर जानवर के हड्डी का भी औजार बनाता है। मतलब बहुत पहले चले जाओगे तो इंसान का दिमाग इतना गोबर वाला था कि वो सिर्फ पत्थरे से उपयोग करता था और उसको लकड़ी उकड़ी से औजार बनाने आता नहीं था, ना हड्डी से औजार बना पाता था, ना किसी भी चीज़ से। लेकिन मध्य पाषाण काल जब आता है तो मध्य का मतलब ही मिडिल होता है, है ना। तो मध्य में आप लकड़ी से भी औजार बना, बना रहा था, लकड़ी का उपयोग करके भी, हड्डी वड्डी का भी उपयोग करके, और पत्थर से भी औजार बना रहा था। तो मध्य पाषाण काल यहाँ हो गया। तीसरा नंबर में नव पाषाण काल होता है। नव का मतलब, नव का मतलब नहीं, और पत्थर से नहीं, मतलब आप पत्थर का उपयोग इतना खत्म कर लिया, इंसान का दिमाग इतना विकसित हो गया कि वो लोहा से औजार बनाने लगा। मतलब लोहा नहीं कहूँ, मतलब हड्डी से, लकड़ी से, और भी तमाम अलग-अलग तरह का चीज़ जो धातु जमीन से निकाल के उससे औजार बनाने लगा। अभी जो आप घर में औजार बना रहे हो, अभी आपके घर में जो प्याज कट रहा है चाकू से, क्या वो पत्थर का बना है? जवाब दो, नहीं है। अभी आप लोग किसमें है? नव पाषाण काल में है। आपका अधिकांश घर में हंसुआ है, चाकू है, है ना, ये सब औजार जो है आपके पास, ये सब कोई पत्थर से बना हुआ तो है ही नहीं, सब तो लोहा से बना हुआ है। आ, कोई पैसा वाला है तो चांदी का चाकू रखा है, और पैसा वाला है तो सोना का चाकू रखा है घर में, लेकिन वो पत्थर वगैरह का उपयोग कर रहा है। तो नव पाषाण काल का समय अभी भी चल रहा है, मतलब पत्थर का उपयोग बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि वो औजार बनाने के लिए या फिर अन्य ज़रूरत का काम के लिए वो अलग-अलग चीज़ों को डिस्कवर कर लिया है। पहले इंसान पत्थरे को बिछा के पत्थरे पे सुत जाता था रात में, ज़मीन पर नहीं सुतता था तो पत्थरे का बड़ा चट्टान को लाता तो उसी पर सुत जाता था।
तो अब क्या है कि अब वो डिस्कवर कर लिया कि चलो जानवर का खाल ही उतार लेते हैं, बकरी का या फिर हिरन का, और उस पे ही सोएँगे तो हो सकता है कि ठंडा नहीं लगेगा। इस तरह से हो गया। पहले पत्थर पे ही खाना को पकाता था, तो अब क्या हुआ कि अब लोहा का तावा बना लिया, तावा पर खाना को पकाएगा, कढ़ाई बना लिया लोहा का, चांदी का या फिर ब्रॉन्ज का, जो भी कह लो, उस पे ही खाना बना रहा है। अब पत्थर, अभी आपके घर में क्या पत्थर का कढ़ाई है? नहीं। हाँ होगा, आप शौकिया आप लोग हैं तो फिर कुछ हो सकता है कि शौक से आप खरीद के ले आए कि चलो भाई पत्थर से ही हमको काम करना है। तो इस तरह से इसका हो रहा था। चलिए हम थोड़ा डिटेल में जानने का प्रयास करते हैं। 25 लाख बीसी मतलब 25 लाख ईसा पूर्व से लेकर के 10 लाख, सॉरी दस हजार ईसा पूर्व, 25 लाख बीसी से लेकर के दस हजार बीसी तक वाला जो कालखंड है वह लगभग लगभग उसी को हम पूरा पाषाण काल कह सकते हैं। मतलब पूरा पत्थर का ही उपयोग हो रहा था। फिर से हम बोल रहे हैं, आज से लगभग 25 लाख साल पहले से लेकर के आज से दस हजार साल पहले तक का जो कालखंड है उसमें लोग मानव सिर्फ पत्थर का ही उपयोग करते थे। आप सोचो कि मानव का जो दिमाग है वो कितना धीरे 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 डेवलप हुआ, क्योंकि 25 लाख साल पहले भी वह पत्थर सा पत्थर का ही औजार बनाता था, पत्थर पे जीता था, पत्थर पे उठता था, पत्थर पे खाना बनाता था, पत्थर पे सो जाता था। और 25 लाख साल पहले से लेकर के लगभग दस हजार साल पहले तक वो सिर्फ पत्थर से ही काम करता था। लेकिन कुछ जादू होता है दस हजार साल पहले के बाद, तो फिर दस हजार साल पहले के बाद से जो समय आता है तो इंसान थोड़ा बहुत लकड़ी, थोड़ा बहुत अलग-अलग चीज़ों का उपयोग करना शुरू कर देता है। 25 लाख साल पहले से लेकर के दस हजार साल पहले तक मानव सिर्फ पत्थर से ही औजार बनाता था, इसीलिए इस कालखंड को हम पूरा पाषाण काल कहेंगे, सिर्फ पत्थर का ही उपयोग। और मध्य पाषाण काल जो होता है, मतलब ना बहुत पत्थर का उपयोग, हड्डी वड्डी का उपयोग, लकड़ी का भी उपयोग, मतलब ना पत्थर को हम कंप्लीट रूप से खत्म नहीं किए, पत्थर का भी उपयोग हो और साथ ही साथ हड्डी वड्डी का भी हो, तो उसी को कहते हैं मध्य पाषाण काल। लगभग आज से दस हजार साल पहले, दस हजार बीसी से लेकर के चार हजार बीसी, उसे कहेंगे मध्य पाषाण काल। मतलब पत्थर का भी उपयोग मानव करते थे और साथ ही साथ वो हड्डी हो गया, लकड़ी हो गया और भी अलग-अलग मिट्टी हो गया, ये सब चीज़ों का जो औजार बनाते थे मिला करके, तो वो मध्य पाषाण काल में बनाते थे। और इसका कालखंड जो है लगभग दस हजार बीसी से लेकर के चार हजार बीसी, मतलब आज से दस हजार साल पहले से लेकर के चार हजार साल पहले तक का जो कालखंड रहा है, लगभग छः हजार साल हो गया ना। तो ये जो समय है उसमें लोग पत्थर का भी, हड्डी का भी, लकड़ी का भी उपयोग कर लेते थे, क्योंकि मानव का दिमाग थोड़ा सा क्या हो गया, विकसित हो गया।
अब हम आते हैं नव पाषाण काल पे। नव का मतलब होता है पत्थर बिल्कुल भी नहीं। तो आज से दस हजार साल पहले से लेकर के एक हजार साल पहले, एक हजार बीसी तक का जो समय है उसमें नवपाषाण काल है। अब आपके मन में लगता होगा कि दस हजार साल से लेकर के चार हजार तक आप मध्य पाषाण काल सर बोले थे, फिर आप दस हजार से लेकर के एक हजार ही क्यों बोल दिए, क्यों नहीं आप चार हजार से एक हजार बोले, ऐसा प्रश्न आपके मन में आया होगा। तो दस हजार से चार हजार साल पहले हम इसलिए बोले क्योंकि उस वक्त बहुत ऐसा जगह था जहाँ दिमाग विकसित कर ही रहा था, मतलब कहीं-कहीं पत्थर और लकड़ी से भी औजार बनाया जाता था, लेकिन बहुत ऐसा जगह था जो दस हजार साल पहले भी दिमाग इतना डेवलप कर गया था कि वो पत्थर का उपयोग छोड़ करके लकड़ी और हड्डी से ही और धातु से ही औजार बनाना स्टार्ट कर दिया। मतलब आप कह सकते हो धातु का मतलब हो गया कि आपका मेटल। तो कहीं-कहीं मतलब इतना बड़ा दुनिया है तो दुनिया के कोई कोने में दस हजार साल पहले से ही लोग हड्डी वड्डी से ही सिर्फ औजार बनाने लगा, लकड़ी से। और कुछ ऐसा कोना है उसी समय साइमल्टेनियसली उसी समय कुछ जगह ऐसा है कि जिसमें पत्थर का भी उपयोग करता था औजार बनाने में और लकड़ी का भी उपयोग करता था। तो वो पत्थर का इसलिए कर रहा था क्योंकि उसका उतना दिमाग डेवलप नहीं किया। मान लो अफ्रीका के मानव का दिमाग डेवलप कर गया, वो ना लगभग हमको लगता है लकड़ी और हड्डी से ही सिर्फ औजार बनाते थे। और अमेरिका साइड चले जाओ तो अमेरिका में दिमाग उतना डेवलप नहीं किया था, तो वहाँ मध्य पाषाण काल का ही समय चल रहा था, वहाँ लकड़ी और हड्डी दोनों से थी, पत्थर और लकड़ी दोनों से औजार बनाते थे। लेकिन साउथ अफ्रीका में दिमाग डेवलप कर गया था उसी समय साइमल्टेनियसली, तो यहाँ लोग तो मान लो अमेरिका में अमेरिका में डेवलप नहीं किया था तो वहाँ मध्य पाषाण काल चल रहा था, लेकिन अफ्रीका में दिमाग डेवलप कर गया तो वहाँ पर नव पाषाण काल चलने लगा, क्योंकि यहाँ तो सिर्फ पत्थर का उपयोग ही नहीं किया जा रहा है, यहाँ सिर्फ लकड़ी और हड्डी का उपयोग किया जा रहा है। तो यही चीज़ जो है, इस चीज़ से हमको समझ समझ विकसित होता है। यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया, कोई दिक्कत? दस हजार बीसी से लेकर के एक हजार बीसी तक का समय के कालखंड को हम कहेंगे नवपाषाण काल। कुछ जगह पर अच्छी चीजों की समझ हो चुकी थी, जैसे आदि मानव का दिमाग विकसित हो चुका था। क्या हो चुका था? आदि मानव का दिमाग थोड़ा सा विकसित हो चुका था, इसी कारण कुछ जगह पर नवपाषाण काल चल रहे थे और कुछ जगह पर आदि मानव को जानकारी का अभी भी अभाव था, इसीलिए वहां पर मानव का दिमाग उतना डेवलप नहीं किया था, डेवलप स्लोली कर ही रहा था, इसीलिए वहां पर मध्य पाषाण काल का समय चल रहा था। ठीक, मध्य पाषाण काल को ही कैलकुलेट किया जा रहा था वहाँ पे, जहाँ पे मानव का दिमाग धीरे धीरे विकसित विकसित हो रहा था। हम कहें ना साइमल्टेनियसली अमेरिका में पत्थर का उपयोग के साथ साथ लकड़ी का उपयोग, लेकिन अफ्रीका में डेवलप कर गया था। अफ्रीकन उसी समय अफ्रीका के मानव सिर्फ लकड़ी और लकड़ी और हड्डी से औजार बना रहे थे और धातु का भी उपयोग करने लगे थे, लेकिन उसी समय बहुत जगह पत्थर से ही काम चलाया जा रहा था। तो समय समय का बात है जगह जगह का कि किस तरह का मानव कैसा था नहीं था। यहाँ तक अच्छे समझ में आ गया। कुछ काल ऐसे भी थे जिसे कोई स्टेप में बांटा ही नहीं गया। मतलब जैसे पूरा पाषाण आप काल कह रहे हो ना कि भाई आपने ना ये समाज को, ये जो मानव का जो ये चल रहा है उसे पूरा पाषाण में बांट दिए। फिर आप कह लो कि हाँ भाई आप अपने मध्य पाषाण काल में बांट दिया, आपने ये कर लिया। तो कुछ ऐसा जगह है वहाँ पर बांटा ही नहीं गया, कोई भी चरण में बांटा ही नहीं गया। जैसे पूर्व पूरा पाषाण काल, मध्य पूर्व पूरा पाषाण काल, है ना। पहले पूर्व पू, पूरा पाषाण काल और दूसरा मध्य पूर्व, यहाँ तक अच्छे समझ में आ गया, मध्य पूरा पाषाण काल। और तीसरा है उच्च पूरा पाषाण काल। ठीक, तो पूरा पाषाण काल में जो मानव का जीवन था, पूरा पाषाण काल में वह काल था जब मानव पूर्ण आदि मानव के तरह जीते थे। पूरा पाषाण काल में एक एक करके समझाएंगे, पूरा नहीं आ, कह लो आप कि कि मानव का जो जीवन था ना, मानव का जीवन या फिर आदि मानव का जीवन, वो पूरा पाषाण काल में जो मानव का जीवन था उसमें आदि मानव जो थे, मतलब आप आदि मानव समझ ही रहे हो, तो आदि मानव आदि मानव के तरह ही जीते थे कंप्लीट पूरा पाषाण काल में। मतलब जंगल में रहना, शिकार करना, शिकार करके शिकार करना अपना पेशा ही बनाना, उसका ऑक्यूपेशन ही शिकार करना हो गया, उसका मुख्य पेशा शिकारी बनना था। और भोजन के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान भटकते रहना, खाना एक जगह खाना, वहाँ का खाना ख़त्म करके दूसरे जगह चले जाना, फिर दूसरे जगह खाना ख़त्म कर लिए एक आध महीना रह के फिर तीसरे जगह चले जाना, फिर वहाँ एक आध महीना रहे, फिर चौथा जगह चले जाना। इस प्रकार से पूरा दुनिया एकदम जंगले जंगल जंगले जंगल घूमते रहना और पूरा दुनिया किसी भी अलग अलग देश में कोई मैपिंग नहीं था, सब पूरा दुनिया एक ही था। अफ्रीका का मानव घूमते घूमते इंडिया होते हुए कहूँ से कहूँ पहुँच जाते थे, ऐसा भी चलते रहता था। हाँ, इतना बड़ा मानव का काल होता था ना समय, एक एक मानव डेढ़ डेढ़ सौ साल जीता था उस वक्त।
तो मानव ना पूरा धरती ही घूम लेता था पैदल, मतलब एक जगह खाया, आगे बढ़ा, फिर वहाँ कुछ जानवर को पकड़ के खाया, वहाँ का जानवर सब पकड़ के मार के खा गया, आम वाम तोड़ के खा लिया, सेब वगैरह है तो उसको तोड़ के खा लिया, फिर आगे बढ़ गया, मतलब पीछे मुड़ के मानव देखता नहीं था, आगे बढ़ते ही जाता था। कोई सरकारी ज़मीन नहीं था, कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं था, कोई किसी कंट्री कंट्री वंट्री में डिवाइड उस वक्त नहीं था, खाली जंगल था और इतना पता है कि धरती था। मानव घूमते रहता था, फल वल खाते रहता, भटकते रहता, उसका पूरा जीवन भटकते भटकते निकलते निकलते वो मर भी जाता था। उसके बच्चे लोग भी साथ में घूमते थे, उसके पूरा फैमिली साथ में जाता था और बड़े बड़े जानवर का शिकार कर देता था, जैसे हाथी हो गया, शेर वेर को भी मार देता था मानव। अब मारता कैसे था? ग्रुप ग्रुपिंग करके। मानव हमेशा शिकार किया है ग्रुपिंग में, अकेले नहीं। अकेले तो मानव तो, तो गिदरों खा जाएगा, लोमड़ियों खा जाएगा, उसका बात छोड़ दो। जब भी मानव शिकार किया ग्रुपिंग में, तो एक्चुअली ये कोई पार्टिकुलर क्षेत्र में जाकर रहने वाले थे नहीं, वो भटकते रहते थे, ठीक। और ऐसा होता था कि वो भटकते थे, कोई क्षेत्र में एक आध महीना बहुत हुआ तो रह लिए और वहाँ का जो सारा जानवर है उसको शिकार करके खा लिए, वहाँ का आम फल उल सब जानवर उनवर खा के फल उल खत्म कर दिए, फिर जब खाना खत्म हो गया तो दूसरा जगह चले जाते थे। और सर्च ऑफ फूड के लिए ही मानव एक जगह से दूसरे जगह जाते थे, दूसरे जगह से तीसरे जगह। उनका मेन धंधा सिर्फ भूख था उनका, और उनको भूख ही एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए प्रेरित करता था। वो अपना भोजन को खोजने के लिए इधर उधर भटकते रहते थे, भटकते भटकते वो अपना पूरा जीवन काट लेते थे। इसीलिए इसे खाद्य संग्राहक और इस वक्त को कृषक एवं पशुपालन की जानकारी भी बिल्कुल प्राप्त नहीं थी। मतलब खाना कैसे जमा किया जाए, कृषि क्या होता है, पशु को पालना, दूध दही जो जमाते हैं वो सब क्या होता है, ये सब इन लोगों को पता था नहीं। इनको बस एक ही चीज़ पता था कि मेरे हाथ में पत्थर है और हमें कैसे हाथी को मारना है, शेर को मारना है, बस इतना ही पता था और उसको खाना है, इससे ज़्यादा इनको कुछ पता नहीं था। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है, समय का कांटा रफ्तार से चलते जाता है, है ना, तो फिर चीज़ों थोड़ा सा पता चलने लगता है। तो ये जो है आखरोटक बनते चले गए, जैसे जैसे समय बीतते चला गया ये थोड़ा सा खाद्य संग्राहक भी हो गए, मतलब खाना वाना को थोड़ा सा स्टोर करने भी सीख लिए कि भाई अमरूद, कच्चा अमरूद है उसको तोड़ के रख लो, कल खाया जाए। मतलब मांस है तो एक मांस को तीन चार दिन भी खाया जा सकता है। मतलब गेहूं है तो उसको रख लो, जन मतलब है बिच्चा है तो उसको तोड़ के रख लो, भूख लगेगा तो बाद में खा लेना। मतलब खाना को इकट्ठा करने भी इनका दिमाग धीरे धीरे क्या हुआ, सीखने लगा। अब इन्हें पशुपालन की भी जानकारी धीरे धीरे होने लगती है। जैसे जैसे समय बीतता गया है उन्हें पशु पालने की जानकारी होने लगी कि पशु पालेंगे तो वो हमें दूध देगा, वो हमें रक्षा करेगा, वो उससे, उसे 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 हम बाद में मार के खाएँगे भी। तो पशु को बड़ा भी करते थे अपने साथ और पशु को साथ में लेके कुत्ता कुत्ता और को अपने साथ ही रखते थे, लेके घूमते रहते थे, है ना। और जो भी अनाज है, जैसे कच्चा सेब को ही तोड़ के रख लिए, गेहूँ को ही धर लिए कि चलो एक बोरा गेहूँ रखे हैं, ये ऐसा चीज़ है कि इसे जनवरी में अगर जमा किए हैं तो मार्च में भी खाया जा सकता है, ये सड़ने वाला चीज़ नहीं है। ये गेहूँ को दिसंबर के महीना में भी खाया जा सकता है। हुँ? मतलब स्टोर वाला जो सिस्टम है समाज में धीरे धीरे मानव के समय जो है वो आने लगा। और आदि मानव जो है सबसे पहले पशुपालन के रूप में कुत्ता को ही अपना बनाया था कि मतलब कुत्ता को ही सबसे पहले पालते थे, क्योंकि ये इनका रक्षा भी करता था और साथ ही साथ कुत्ता जो है वो इनके साथ जो ये मांस खाते थे तो कुत्ता को अपना मांस भी खिला देते थे, तो कुत्ता भी खुश और मानव भी खुश, और मानव का रक्षा भी करता था कुत्ता। और कभी कभी मानव इतना खूनखार हो जाता था, मानव को भूख लगता था तो अपना कुतबे को मार के खा जाता था। ये स्थिति था मानव का। जब मान लो कि मानव को कोई शिकार नहीं हुआ तो अपना कुतबे को मार के क्या किया, खा लिया। चीजें समझ में अच्छे से आ रहा है। इंसान मांस खाता था, इंसान फल खाता था उस वक्त आदि मानव लोग। और सबसे पहले पशुपालन की जो जानकारी मिलती है वो मध्य पाषाण काल में ही मिलती है। मतलब जहाँ पत्थर का भी उपयोग और लकड़ी का भी उपयोग, तब ना मध्य मतलब मिडिल, दोनों चीज। बट मानव जब नव पाषाण काल में पहुँचता है, जहाँ पर पत्थर का उपयोग बिल्कुल नहीं किया जाता है, उस वक्त मानव कृषि करता है, मतलब खेती करता है, कृषि का खोज भी कर लेता है और कृषि की खोज के साथ साथ पशुपालन को भी व्यवस्थित रूप से संचालित करता है। और जब कृषि को स्टार्ट की गई तो वहाँ पशुओं की जरूरत तो पड़ेगी ही, क्योंकि खेत में अनाज जो लगाए हैं उसका देखरेख करने के लिए बहुत सारा कुत्ता को जरूरत पड़ती थी, क्योंकि कोई जंगली जानवर आके, सुगर आके खेत को कोड़ ना दे या फिर कोई आके अनाज उखाड़ ना ले, उसमें वो कुत्ता को भी पालने लगा। तो वहाँ पर वो दिमाग में, मानव के दिमाग में कुत्ता पालने का भी एक दिमाग डेवलप हो गया कि चलो जानवर को भी साथ रखना जरूरी है। कब? नवपाषाण काल आते आते तक वो खेती करने भी सीख लिया, वो पशुपालन भी सीख लिया कि गाय पालेंगे तो उसको हम खेत का घास खिला देंगे और वो हमें दूध देगी तो उससे हमको पी के ताकत भी मिलेगा, हमारे बच्चे लोग भी दूध पियेंगे। तो इस प्रकार से फिर वो गाय को काट के खा भी जाएँगे। तो ये चीज़ इनको लगता था कि पशु पालने से बहुत फायदा है, तो धीरे धीरे वो पशु भी पालने लगे और यही गाय हमारे खेत का घास खा के बड़ा हो जाएगी। तो धीरे धीरे इनके अंदर कृषि, पशु पालना, इन तरह का चीज़ उनके माइंड में क्या होने लगा, डेवलप होने लगा।
और मानव जब कृषि को स्टार्ट किया तो वह पशुओं की ज़रूरत उसको काफ़ी पड़ने लगी थी। क्या पड़ने लगी थी? मानव को पशुओं की ज़रूरत काफ़ी पड़ने लगी। साथ ही साथ जो थे मानव लोग, उन मतलब कृषि के देखरेख करने के लिए भी उसको कुत्ता का ज़रूरत पड़ने लगी थी, ठीक। और यहीं से वह शुरुआत हो जाता है अस्थाई समाज का, कि खेती करने लगे, जानवर पालने लगे। तो आप भाई खेत में पानी पटाने के लिए वो एक जगह तो रुकेंगे ना, एक जगह से दूसरे जगह अगर चले जाएँगे तो जो गेहूँ लगाए वो भी सूख जाएगा और इसमें पानी कौन पटाएगा। तो लोग जंगल काट काट के काट काट के पहले खेत बना लिए और एक जगह वो रुकना स्टार्ट किए, मतलब परमानेंट सेटलमेंट की भावना उनके दिमाग में आ गई कि आप भाई यहीं रुका जाए और यहीं से खेती किया जाए, जानवर को पाला जाए और खेती करके अनाज खाया जाए पूरा सालों भर। और इतना जो पागल की तरह हम लोग भटकते रहते हैं तो ये सब भटकने वाला काम बंद किया जाए, क्योंकि भटक भटक के इधर कभी मिला शिकार नहीं मिला, कई रात भूखे सुतना भी होता था। हुँ? ऐसा नहीं था कि गोली बंदूक था आराम से शिकारी शिकार कर लेता था। मतलब बहुत मानव कई बार पेड़ में फल लगे नहीं मिलते थे तो पत्ता खा के ही रात बिताना पड़ता था। तो इससे अच्छा वो खेती करने जब सीख लिए तो वो एक जगह अपना जीवन को अस्थाई बनाने लगे, मतलब परमानेंट वहीं पे वो घर बना लिए। तो एक घर से दो घर, दो घर से तीन घर, तीन घर से चार घर, फिर धीरे धीरे गाँव में बदल गया वो घर। फिर वही गाँव आगे जाते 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 डेवलप माइंड करते करते शहर में बदल गया। फिर शहर आया तो व्यापार होने लगा, फिर व्यापार होने लगा तो चीज़ें थोड़ा सा बदलने लगी। आज का समाज देख लो कितना ज़्यादा आज हम लोग डेवलपमेंट के चरम सीमा पर पहुँच गए हैं, है ना। तो शुरू शुरू में समाज जो था वो अस्थाई नहीं था, धीरे धीरे करके समाज अस्थाई होने लगा। और पूरा पाषाण काल में मुख्य रूप से जो भी औजार बनाई जाती थी वह पत्थर से ही बनाई जाती थी। पूरा पाषाण काल में हड्डी से औजार निर्मित नहीं होती थी, ठीक। वह सिर्फ पत्थर से ही निर्मित होती थी। हड्डी वड्डी से मध्य पाषाण काल में निर्मित होने लगी, हड्डी से निर्मित होती थी। उस वक्त आपको कुछ ऐसा चीज़ था जैसे क्वार्ट्जाइट था, वो एक मेटल टाइप का ही मतलब कह लो, उससे औजार बनाने में हेल्प होता था। सिल्क पत्थर था, ब्लेड था, ये सब चीज़ था जो मतलब पूरा पाषाण काल में भी कुछ कुछ इस तरह का पत्थर का उपयोग किया जाता था। जो क्वार्ट्जाइट ये सब पत्थर ही है, सल ये सब पत्थर है, ब्लेड ये सब अलग लेवल का पत्थर है। तो ये सब पूरा पाषाण काल में इसी से औजार बनाई जाती थी और उस वक्त छोटा बड़ा नोकीला हर तरह का पत्थर हुआ करता था। जब मध्य पाषाण काल आता है तो माइक्रोलिथिक पत्थर मतलब सूक्ष्म पत्थर से औजारें बनाई जाने लगी थी, हथियारें बनाई जाने लगी थी। मध्य पाषाण काल का जो समय रहता है वो हथियारों का साइज को क्या कर देता है, थोड़ा सा छोटा करता है हथियार का साइज को मध्य पाषाण काल में।
क्यों? क्योंकि नव पाषाण काल आते आते जिस पत्थरों की हथियार मतलब मतलब पत्थरों की जो हथियार में उपयोग की गई वह सीलेट का बना हुआ था, और सीलेट पत्थर ऑटोमेटिक क्या होता है? छोटा होता है। ठीक, दस हजार साल पहले के आसपास होमोसिपियंस मानव थे। होमोसिपियंस ये बड़ा ज्ञानी मानव हुआ करते थे भाई साहब, बहुत ज्ञानी होमोसिपियंस। इनके पास ज्ञान का भंडार था, मतलब इनको दिमाग बहुत था। अभी हम लोग होमोसिपियंस ही हैं, तब ना हम लोग अपना जीवन में विकसित करते जा रहे हैं। तो होमोसिपियंस का जो विकास हुआ वो धीरे धीरे काफी होना स्टार्ट हो गया। आप देखते हैं कि भारत का कौन कौन सा स्थल पे पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल मिले थे। और पूरा पाषाण काल में जो है वो अतिरंक अतिरम पक्कम एक जगह है भारत में। ये स्थल कहाँ पड़ेगा? तमिलनाडु के साइड चले जाओ, अतिरम पक्कम। तो अतिरम पक्कम में पूरा पाषाण काल का औजारें मिली है, तो इससे पता चलता है कि यहाँ पे उस वक्त आदि मानव लोग रहे होंगे। हथनौरा चले जाओ तो हथनौरा नाम का जगह कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। तो वहाँ पे भी पूरा पाषाण काल का जो साइट्स है वो मिली है। और सबसे पहले मानव की खोपड़ी है वह कंप्लीट रूप से अगर कहा जाए तो वो आप पूरा पाषाण काल में ही मानव की खोपड़ी का भी मतलब उपयोग देखा गया और जमीन के अंदर से खोदा गया तो पूरा पाषाण काल का ही एज आ रहा था, मानव की खोपड़ी मिलती है। अतिरम पक्कम वाला जो जगह बताए थे ना तमिलनाडु में, वहीं पे खोपड़ी मिलती है, वहीं पे खोपड़ी का साक्ष्य मिलता है सबसे पहले। कहाँ? अतिरम पक्कम में। ये कहाँ पड़ता है अतिरम पक्कम? तमिलनाडु वाला क्षेत्र में अतिरम पक्कम पड़ता है। एक भीमबेटका था, भीमबेटका ये नर्मदा घाटी के पास स्थित था भीमबेटका। तो यहाँ से भी आपको सवाल एग्जाम में आ सकते हैं कि भीमबेटका कहाँ पर स्थित है, तो नर्मदा घाटी के पास स्थित है। और यहाँ से भी बहुत सारा चीज मिले हैं, मतलब जो भी नदी बदी होता था ना वहीं पे कोई गांव डेवलप होने लगता था, क्योंकि पहले कल कुआं ये सब हुआ नहीं करता था। लोगों को तो खाना तो चाहिए, साथ ही साथ पानी भी चाहिए, तो बीच अघोर जंगले में नहीं रहने लगेगा लोग, लोग नदी के किनारे भी रहने लगता था, इसलिए क्योंकि खाना तो वो जंगल से ले आएगा ढूंढ के, लेकिन पानी कहाँ पिएगा, वो तो नदी के किनारे ही वो अपना डेरा डाल लेता था। नदी नहाने के लिए, खाने के लिए, है ना, और भी बहुत सारा काम होता है पानी का, तो वो सब चीज़ के लिए वो पानी का उपयोग के लिए विशेष रूप से वो अपना सभ्यता जो बचा बसाता था, नगर बसाता था, वह नदी के किनारे ही बसाता था पुराना मानव लोग। आज भी आप महानगर चले जाओ, बड़े बड़े सब महानगर लगभग वो नदी के किनारे ही बसा हुआ है, है ना। कोलकाता चले जाओ, गंगा नदी, ये आपका पटना चले जाओ, गंगा नदी के किनारे है। और नहीं तो बड़ा बड़ा शहर मुंबई चले जाओ, वो समुद्र किनारे है। तो मतलब बड़ा बड़ा शहर नदी किनारे नहीं तो समुद्र किनारे आज के डेट में भी मिल जाएगा। भागलपुर भी गंगा नदी किनारे है।
तो आज आज का भागलपुर थोड़े, सब बहुत पहले का चीज है, लेकिन इसे नदी किनारे बसने का रीजन है ना कि वहां पे मानव लोग रहना स्टार्ट किया तो पानी बगल में था। आज खगड़िया भी देखो चारों तरफ से नदी ही है, तो यहाँ का भी बात अलग है। यहाँ भी मानव लोग रहते होंगे तो उसको पानी वानी का किसी तरह का दिक्कत होता नहीं था। अतिरम पक्कम तमिलनाडु चले जाओ, वहां से खोपड़ी प्राप्त हुए, यहाँ से सवाल bpsc में आ सकते हैं। नर्मदा नदी की घाटी स्थित थी, पूरा पाषाण, मतलब नर्मदा नदी की जो घाटी स्थित थी, यहाँ से भी कुछ कुछ मिले हैं, जैसे चित्रकारी वगैरह जो कुछ कुछ इसका प्रमाण मिले हैं कि कुछ कुछ चित्र मिले हैं जमीन खोदने के बाद नर्मदा नदी, नर्मदा नदी के घाटी पे, तो पता चलता है कि मानव चित्र वगैरह भी बनाते थे, है ना। पूरा पत्थर का ही काल था उस वक्त। ये सब पूरा पाषाण काल का साइट्स था, नर्मदा घाटी, भीमबेटका, या फिर कह लो आप अतिरम पक्कम, ये सब पूरा पाषाण काल का साइट्स है और यहाँ से सवाल आ सकते हैं। और यहाँ चित्रकारी के भी संबंध से चीजों प्राप्त हुए हैं, ठीक। और चित्रकारी केवल पूरा पाषाण काल से ही नहीं बल्कि आ, इसका रिलेशन मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल से भी है, इवन ऐतिहासिक काल से भी इसका संबंध है चित्रकारी का। भीमबेटका मतलब मानव शुरू से ही चित्र वगैरह बना रहे हैं, इसमें मानव पारंगत रहे हैं चित्र बनाने में। पत्थर के तीनों काल में, पूरा पत्थर काल में, मध्य पत्थर काल में और नव पत्थर काल में चित्र बनाते ही आए हैं। साथ ही साथ ऐतिहासिक काल में देखो सब राजा लोग के कितना चित्रकार रहते थे पास, समझ में आ रहा है। भीमबेटका से प्राचीनतम चित्रकारी प्राप्त हुई है, उसके साक्ष्य मिले हैं भीमबेटका से। और आप एक साइट से आपका नाम बताएंगे, मिर्जापुर, उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और मिर्जापुर से भी तीन काल के मुख्य औजार भी प्राप्त हुए हैं मिर्जापुर से। मध्य पाषाण काल जो है, मध्य पाषाण काल के अधिकांश स्थल जो है वो उत्तर प्रदेश में ही मिले हैं। जो मध्य पाषाण काल के अधिकांश स्थल हैं, मतलब जमीन को खोदने के बाद मध्य पाषाण काल के जो औजार मिले हैं, मतलब हड्डी और पत्थर दोनों से निर्मित औजार, वह उत्तर प्रदेश के अधिकांश भाग में मिले हैं। जैसे चौपानी मांडो, ये एक स्थल है। मध्य पाषाण काल का यह हुआ स्थल है, मतलब यूपी वाला चले जाओ क्षेत्र, है ना, यूपी में पड़ते हैं चौपानी मांडो। और यहाँ से सबसे ज्यादा मृदभांड के साक्ष्य मिले हैं, मिट्टी के बर्तन के। मृदभांड का मतलब क्या होता है? मिट्टी का बर्तन। मृदभांड का मतलब क्या होता है? मिट्टी से बना बर्तन, उसी को हम मृदभांड कहेंगे। और मृदभांड का सबसे पहले उपयोग चौपानी मांडो में किया गया था। अब आप बोलोगे भाई ये चौपानी मांडो कहाँ पड़ता है? तो ये उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र में पड़ता है। और उत्तर प्रदेश में अधिकांश जो स्थल मिले हैं वह मध्य पाषाण काल के ही स्थल मिले हैं, जबकि तमिलनाडु के साइड पूरा पाषाण काल के स्थल मिले हैं। ये चीज याद रखना। तमिलनाडु में भी कहाँ? अतिरम पक्कम, नर्मदा घाटी और फिर वो कह लो आप भीमबेटका, ये सब जो उधर पूरा पाषाण काल के साइट्स मिले हैं। लेकिन जो उत्तर प्रदेश के जो आपका मिर्जापुर वाला क्षेत्र है या फिर चौपानी मांडो है, ये सब उत्तर प्रदेश में पड़ता है। तो यहाँ पे मध्य पाषाण काल के साइट्स मिले हैं। और कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश में कई ऐसे जगह हैं जहाँ ज़मीन खोदने के बाद मिट्टी का बर्तन ज़मीन के अंदर से निकले हैं, तो वो सब मध्य पाषाण काल के ही उपयोग में लाया गया होगा। चौपानी मांडो वाला क्षेत्र में बहुत सारा चीज़ मिला है। मध्य पाषाण काल के विशेष स्थल में से एक सराय नराय, उत्तर प्रदेश का एक जगह है सराय नराय, ठीक ना, वहाँ से भी बहुत सारा औजार मिले हैं जमीन खोदने पे। बागोर चले जाओ, बागोर कहाँ है? राजस्थान में है। आदमगढ़ एमपी में है। और ये दोनों ही क्षेत्र से सबसे पहले पशुपालन की साक्ष्य मिली है। मतलब पशु को पालने का जो सबूत है वह सबसे पहले मध्य एमपी आदम आदमगढ़ और बागोर राजस्थान, ये दोनों क्षेत्र से सबसे पहले वो पशु वगैरह पालने का साक्ष्य मिले हैं। ठीक, पशु को पालतू बनाया गया है इन्हीं सब जगह से। जो आदमगढ़ है, आदमी का गढ़, यहीं से ना पशु पालेंगे, और आदमी का गढ़, आदमी का गढ़ रहेगा तब ना वो पशु पालेगा। और बागौर राजस्थान, यहाँ से पशु पालने की साक्ष्य मिली है सबसे पहले। पशु को यहीं से सबसे पहले पालतू बनाया गया है। ठीक, और सबसे पहले जो पशु को पालतू बनाया गया उस उस कुत्ता था, क्या था? कुत्ता। और अब देखते हैं कुछ ऐसे प्रमुख स्थल जो नवपाषाण काल के हैं, जैसे बुर्जहोम कह लो, वो नवपाषाण काल के हैं, वो वहाँ कश्मीर में पड़ता है बुर्जहोम। ये सब नवपाषाण काल के साइट्स हैं। और यहाँ से गर्तावास मिले हैं, यानी लोगों को गड्ढे में रहने का घर मिला है। गर्तावास का मतलब होता है कि लोगों को गड्ढे में रहने का घर, कहाँ? कश्मीर में। कश्मीर में बर्फ गिरता है और बर्फ में लोग ठंडा में अगर धरती पर रहेंगे तो पगला के मर जाएंगे, ठंडी मार देगा उसको। तो इससे अच्छा जमीन को कोड़ दिया गया है और उस गड्ढा में लोगों सुतल रहता था तो उसको थोड़ा सा गर्मी लगता था गड्ढा गड्ढा करके। तो गर्तावास का जो घर मिला है वह उत्तर प्रदेश थी कश्मीर वाले क्षेत्र में मिला है। इंग्लिश में कहें तो इसी को कहा जाता है इग्लू। आ गया समझ में? कश्मीर वाले क्षेत्र में गर्तावास, गड्ढे में रहने वाला घर। मानव के साथ कुत्ता को भी दफनाया गया है, इसका सबूत बुर्जहोम में मिला है कि बुर्जहोम जो कश्मीर वाला जगह है वहां पर जब खुदाई किया गया तो कहा जाता है कि पत्थर वाले काल में मानव के साथ कुत्ता को भी दफना दिया जाता था, क्योंकि मानव का सबसे प्रिय दोस्त जो होता था वो कुत्ता होता था और मानव का अंग रक्षक जंगली जानवर से भी मानव को प्रोटेक्ट करता था ये कुत्ता, इसलिए कुत्ता सबसे प्रिय होता था। तो जब मानव की मृत्यु हो जाती थी तो उसकी कुत्ता को भी उसके साथ जमीन के नीचे दफना दिया जाता था। एक गुफकरौल है, ये साइट्स जो है वो कश्मीर वाले क्षेत्र में ही पड़ता है। तो ये गुफकरौल साइट्स भी यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकते हैं।
बिहार के सारण जिला है, चिरांद है, ये सभी स्थल से भी नवपाषाण काल के साइट्स मिले हैं, जहाँ पर से अलग अलग लेवल के औजार जमीन खोदने से मिले हैं, ठीक। और मतलब बहुत औजार सब मिली है। ये सब काफी प्रसिद्ध जगह है। कौन कौन चिरांद हो गया, ये सब बिहार में ही पड़ता है। ये सब नवपाषाण काल के साइट्स हैं, समझ रहे हैं ना। कोई कंफ्यूजन है तो वीडियो को स्लो करके सुने। जो चिरांद है वो नवपाषाण काल के साइट्स हैं, है ना। चिरांद ये सब कहाँ पड़ते हैं? बिहार वाले क्षेत्र में पड़ते हैं। अब कौन जगह कहाँ है नहीं है ये सब में थोड़ा सा रटना ही पड़ता है भाई, याद करना पड़ता है। इसमें क्या कॉन्सेप्ट दें, है ना। जो कॉन्सेप्ट देने का चीज़ है उसी में ना कॉन्सेप्ट देंगे। हाँ, ये सब थोड़ा सा रटने वाला चीज़ हमको लगता है। यहाँ तक अच्छे पत्थर वाला काल में तो समझ लीजिए कि वही तीन गो पत्थर का काल है, पूरा पत्थर काल, मध्य पत्थर काल, नव पत्थर काल। मानव मानव आदि मानव लोग आज से पच्चीस लाख साल पहले से लेके दस हजार साल पहले तक जो सिर्फ पत्थर का ही उसी में खाता था, पत्थरे में उठता था, पत्थरे में सोता था, पत्थरे में बैठता था, पत्थर से ही जानवर को मारता था, सब कुछ पत्थरे था उसका दुनिया। लेकिन दस हजार से चार हजार साल पहले मध्य पाषाण काल और दस हजार से लेके एक हजार तक नवपाषाण काल। तो चीज़ों को थोड़ा पढ़ने के बाद ही आप एलिमिनेट कर सकते हो एग्जाम में। हालांकि यहाँ से भी एक आध सवाल दो गो पक्का पूछा ही जाता है। आ रहा है समझ में, कोई दिक्कत नहीं। चिरांद वाला जो क्षेत्र है, चिरांद एक जिला है, ये सारण जिला में पड़ता है और यहाँ से भी नवपाषाण काल के साइट्स मिले हैं, नवपाषाण काल के बनाए गए औजार मिले हैं। तो इस मतलब जो इतिहासकार हैं उसको समझ में आ गया कि यहाँ पर मानव मतलब पत्थर से उपयोग नहीं करके लकड़ी और हड्डी का औजार बनाता था। ये सब चिरांद वाले क्षेत्र को खोदने पे मिले हैं। एक चावल मिला है कोल्डी हवा से, सबसे पहले इस दुनिया में चावल कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश वाला क्षेत्र है, तो वहां पे कोल्डी हवा जमीन खोदा तो चावल का दाना मिला और कार्बन डेटिंग से पता लगा कि ये चावल जो है ये बहुत पुराना है और इंसान सबसे पहले चावल बावल जो उपयोग करते थे वो कोल्डी हवा उत्तर प्रदेश वाले क्षेत्र से ही हमको पता चलता है। चावल का प्रथम प्रमाण। एक मेहरगढ़ है, तो मेहरगढ़ बलूचिस्तान जो हो गया आपका वहीं पड़ता है पाकिस्तान में, और वहां से कृषि का पहला प्रमाण मिला है बलूचिस्तान वाले क्षेत्र से, मेहरगढ़ से, है ना। मेहरगढ़ है तब ना कृषि हो गया। पूरा पाषाण काल में जो आग का खोज किया गया था, पूरा पत्थर मतलब सिर्फ पत्थर का ही काल में आग को खोज लिया गया था, समझ लीजिए। मतलब सिर्फ पत्थर को पत्थर से टकरा के, मतलब पत्थर के ही काल में आग का खोज किया गया था। यहाँ से भी प्रश्न आते हैं कि आग का खोज किस काल में किया गया, तो आग का खोज पूरा पाषाण काल में किया गया था। ये चीज़ों को याद रखिएगा। हालांकि आग का पूरा तरह से उपयोग जो है वह पूरा पाषाण काल में ही किया गया था। कब किया गया था?
पूरा पाषाण काल में ही किया गया था। मानव जो था, मानव को नहीं पता था कि आग क्या होता है, लेकिन वो पूरा पाषाण काल में खोज कर लिया। लेकिन आग तो खोज लिया था, लेकिन इसका जो व्यवहारिक उपयोग था आग का, वो मतलब आग से खाना पक जाता है, फिर उसे हम एकदम बिना चबाए भी निगल सकते हैं, खा सकते हैं। आग में पका हुआ खाना हमको बड़ा अच्छा लगता है, आग हमको ठंड गर्मी पहुंचाता है। पहले मानव आग से डर के भाग जाता था, उसको आग का मतलब ही पता नहीं था, लेकिन बाद में उसको आग का पका हुआ खाना अच्छा लगने लगा, आग को सेकना अच्छा लगने लगा। तो फिर वो आग का जो व्यवहारिक उपयोग है वह मध्य पाषाण काल में ही आकर सीखता है। ठीक, उसको नवपाषाण खोल में आग को तो खोज लिया, लेकिन डरता था आग से। लेकिन मध्य पाषाण काल में आग का उपयोग उनको समझ में आ गया कि आग से हम खाना वाना भी बना सकते हैं अच्छे से। ठीक, यहाँ तक अच्छे से समझ में आ गया। मध्य पाषाण काल में आकर के हम लोगों को मतलब आग वाग का चीज मतलब जो है उसका जो खोज है, मतलब आग का यूज हमको समझ में आ गया। नवपाषाण काल में आते आते कृषि का खोज हो गया। नवपाषाण काल में आते आते और पशुपालन की खोज भी नवपाषाण काल में किया गया। और इसके अलावा समाज गांव जो बनते गया, धीरे धीरे बड़ा बस्ती बन गया, ये सभी नवपाषाण काल में ही बन गया। कब बना? नवपाषाण काल में ही समाज बना, गांव बन गया, बस्ती बन गया, जात पात धर्म से लोग जुटने चले गए, है ना। बड़ा समाज बना, गांव से शहर बन गया, मुंबई बना, दिल्ली बना, कलकत्ता बना, ये सब नवपाषाण काल में ही बना। मतलब जिस काल में पत्थर का उपयोग बिल्कुल भी नहीं होता है उसे हम नवपाषाण काल कहते हैं। और इसी काल में हम लोग मानव लोग बहुत विकसित करते हुए जा रहे हैं। ठीक, जीवन काफ़ी गति से आगे बढ़ते जा रहा है, लोग जहाँ भी रह रहे हैं काफ़ी गति से डेवलप करते ही जा रहे हैं। अब तो खैर मानव बहुत आगे बढ़ गया है, मानव का बात ही अलग है। अब पहले मानव बहुत धीरे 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 जमीन से उठा है। पहले मानव खाना के लिए एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहता था। अब मानव ऑनलाइन करेगा तो घर में खाना पहुंच जाता है जोमेटो के थ्रू। तो खैर आपका तो समाज का बात ही अलग है, आप तो मोबाइल ही आपके हाथ में तो वो आपका दुनिया है। ठीक, और धीरे धीरे मानव अपने जीवन को गति देने लगता है ये समाज बना करके, एक समाज से दूसरा समाज, दूसरा समाज से तीसरा समाज, पॉपुलेशन काफ़ी तेज़ी से बढ़ने लगता है, ये दुनिया बनने लगती है, अलग अलग कंट्री बनने लगता है, मानव अपना ग्रोथ कर लेता है मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से। ठीक, और मानव अपना खान पियन सबको सुधारने लगता है, घर बना के रहने लगता है, है ना। और पत्थर वत्थर का काल जो है धीरे धीरे समाप्त हो जाता है। और मानव द्वारा प्रयोग में लाया गया हथियार वगैरह, कुल्हाड़ी, ये सब भी मिला है नवपाषाण काल में।
और मानव का द्वारा उपयोग किया गया पहला धातु जो है वो तांबा ही था, यहाँ से भी प्रश्न आ सकते हैं। पहला पालतू जानवर कुत्ता था, यहाँ से भी प्रश्न आ सकते हैं। तो खैर ये वीडियो अगर आपको मेरा अच्छा लगा, मानव के बारे में जो अधिकांश जानकारी, मतलब मानव कितना ज़मीन से उठ के आगे बढ़ा है, अगर आपको थोड़ा बहुत भी अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को एक बार सुनिएगा तो आपको चीज़ें समझ में आ ही जाएगी। और जो साइट्स वगैरह है, आप क्वेश्चन लगाइए बुक में ऑब्जेक्टिव वाला, तो उसमें आप साइट्स वगैरह क्या क्या आता है तो उसको याद कर लीजिएगा। कोई ज़रूरी नहीं कि वीडियो के साथ ही सब साइट्स याद हो जाए, हम तो वीडियो पढ़ाएंगे तो आपको बताएंगे ही, क्योंकि एनसीईआरटी पढ़ाते हैं तो आपको पता चलना चाहिए कि कौन सा पत, कौन सा काल में कौन कौन सा साइट्स में कहाँ कहाँ कौन सा औजार मिला, ये तो आपको नहीं बताएंगे तो फिर वीडियो मज़ा क्या रहा। तो चलिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हो सके तो अपने फ्रेंड के साथ भी ये पूरा पाषाण काल का वीडियो शेयर कर दीजिए। ठीक, यहाँ तक आपको चीज़ समझ में आ गया। देखिए एक चीज़ दिखाते हैं यहाँ पे, आ, ये प्राग ऐतिहासिक काल में यही सब पत्थर हुआ करता था पहले वीपेंस के रूप में। देखिए कितना अलग अलग लेवल का पत्थर है, हड्डी से बना हुआ पत्थर है, है ना। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेंटिंग्स वगैरह है, ज्वेलरी है, ये सब कुछ है। ये सब प्राग ऐतिहासिक काल के औजारे हैं। ये जो आपका है पाषाण काल का इतिहास, समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं। चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने मित्र में शेयर कर दीजिए। अब हम जो नेक्स्ट वीडियो लाएंगे वो सिंधु घाटी सभ्यता पर होगा और जो वीडियो बहुत कमाल का होने वाला है नेक्स्ट वीडियो। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको देखने के लिए वीडियो।